भानगड का किला जो राजस्थान के अलवर जिले में मौजूद है भारत के सबसे भूतिया जगहों में से एक माना जाता है इस किले की डरावनी कहानी सदियों पुरानी है और इसे सुनने के बाद यहां आने वाले परियटकों में डर बना रहता है क्योंकि यहां पर कुछ ऐसा हुआ है जिसे सुनने के बाद आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे भानगड किला सोलवी सदी में राजा माधो सिंह ने बनवाया था जो आमेर के महान राजा मान सिंह के छोटे भाई थे ये किला अपनी अध्भुत वास्तु कला और स्थापत्य कला के लिए प्रसिद्ध है ये किला अरावली की पहाड़ियों के पास बसा है और इसके आसपास घना जंगल फैला हुआ है भानगड किले की भूतियां कहानी एक प्रमुख कथा से जुड़ी है एक सुन्दर राजकुमारी रतनावती और तांत्रिक सिंगिया राजकुमारी रतनावती भानगड की राजकुमारी थी जो अपनी सुन्दर्ता और आकरशक व्यक्तित्व के लिए प्रसिद्ध थी राजकुमारी की सुन्दर्ता के चर्चे दूर दूर तक थे और कई राजकुमार उससे विवाह करना चाहते थे तांत्रिक सिंग्हिया जो एक काले जादू का माहिर था राजकुमारी पर मोहित हो गया था उसने राजकुमारी को अपने वश में करने के लिए काला जादू का सहारा लिया एक दिन जब राजकुमारी की दासी तेल खरीदने बाजार गई तो तांत्रिक ने उस तेल पर जादू कर दिया ताकि राजकुमारी उसे लगाते ही उसके वश में हो जाए लेकिन राजगुमारी ने तांत्रिक की योजना को भाप लिया और उस तेल को एक चटान पर फेंग दिया इसके वजह से वो चटान तांत्रिक सिंगिया की ओर आकर्शित हो गई और उसे कुचल दिया मरते समय तांत्रिक ने भानगड को श्राप दिया कि ये किला और यहां के सभी निवासी नश्ट हो जाएंगे और उनकी आत्माएं यहां भटकती रहेंगी कुछ समय बाद भानगड और अजबगड के बीच एक बहुत ही भयानक युद्ध हुआ जिसमें भानगड के महाराज इस युद्ध में हार गए और भानगड के सभी निवासी मारे गए कहा जाता है कि मरते समय जिस तांत्रिक सिंगिया ने श्राप दिया था वो सच हो गया और भानगड के किले में रहने वाले सभी लोग बड़े ही रहस्यमई तरीके से मारे गए तब से इस किले के लोगों की आत्माएं इस किले में भटकती रहती हैं आज भी भानगड किले को भूतिया और प्रेतवाधित माना जाता है भारतिय पुरा तत्व सर्वेक्षन ASI ने यहाँ पर सूरज ढलने के बाद और सूरज उगने से पहले प्रवेश मना कर रखा है लोगों का मानना है कि रात के समय यहाँ पर अजीबो गरीब आवाजें आती हैं और कुछ ने तो यहाँ पर आत्माओं को देखने का दावा भी किया है भानगड किले की कहानी भारतिय लोग कथाओं और इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है इस किले की भूतिया कहानियों ने इसे एक प्रमुख पर्यटन स्थल बना दिया है जहां लोग इसकी रहस्यमय और डरावनी कहानियों को सुनने और अनुभव करने के लिए आते हैं क्या आप वहाँ जाना पसंद करोगे? हमें कमेंट करके बताओ और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलना मिलते हैं अगले वीडियो में